हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा दसवीं गणित में आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर आठ त्रिकोणमिति के बारे में। तो प्रश्नावली आठ दशमलव एक शुरू करने से पहले उससे संबंधित त्रिकोणमिति अनुपातों के बारे में जान लेते हैं कि आखिर त्रिकोणमिति अनुपात क्या होते हैं और कैसे उनको निकालते हैं। तो त्रिकोणमिति अनुपात के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक समकोण त्रिभुज, एक त्रिभुज जो समकोण हो। तो हमने एक त्रिभुज लिया यहाँ पर ए बी सी, जो बी के ऊपर समकोण है। कोण ए और कोण सी के त्रिकोणमितीय अनुपात निकालेंगे। अनुपातों में सबसे पहले आता है साइन। तो साइन ए, कोण ए के जो त्रिकोणमितीय अनुपात है पहले उसको निकालेंगे हम। तो साइन ए, जिसको हम लिखते हैं साइन ए। दूसरा अनुपात आता है हमारे पास कोसाइन, कोसाइन ए, जिसको हम लिखते हैं कोस ए। तीसरा अनुपात है टेंजेंट, जिसको हम लिखते हैं टेन ए। चौथा अनुपात आता है फिर इनके उल्टे, साइन का उल्टा कोसिकेंट, कोसिकेंट ए, जिसको हम लिखेंगे कोसेक ए। उसके बाद आता है कोसाइन का उल्टा सिकेंट, सिकेंट ए, जिसको हम लिखेंगे सेक ए। उसके बाद अगला अनुपात आता है टेंजेंट का उल्टा कोटेंजेंट, जिसको हम पढ़ेंगे या लिखेंगे कोट ए। तो इन अनुपातों को हम बारी बारी से निकालेंगे। इन अनुपातों को निकालना बहुत आसान है अगर आपको त्रिभुज की पहचान हो जाए कि उस त्रिभुज के अंदर कौन सी भुजा कर्ण है, कौन सी भुजा आधार है और कौन सी भुजा लंब है। अगर आप तीनों की पहचान कर लेते हैं तो फिर ये अनुपात निकालना बहुत ही आसान है। अगर आप इन तीनों की पहचान नहीं कर पाते हैं तो फिर ये अनुपात बहुत ही मुश्किल हो जाते हैं निकालने। तो इस त्रिभुज के अंदर सबसे पहले हम देखेंगे इसमें कर्ण कौन सा है, आधार कौन सा और लंब कौन सा है। तो कर्ण की पहचान तो बहुत आसान है। नब्बे डिग्री का जो कोण होगा समकोण, उसके जो सामने भुजा होगी वो कहलाएगी कर्ण, या जो त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा होगी वो कहलाएगी कर्ण। तो कर्ण की पहचान बहुत आसान है, सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है त्रिभुज के अंदर, या फिर नब्बे डिग्री का जो कोण होता है उसके जो सामने भुजा होती है वो कहलाएगी कर्ण। तो इस त्रिभुज के अंदर ये हमारे पास जो ए सी है ये हो जाएगा कर्ण।
अब कर्ण के बाद हम ढूंढेंगे इसके अंदर आधार कौन सा और लंब कौन सा है। तो यहाँ पर आधार और लंब में कंफ्यूज नहीं होना है। जो कोण आपको दिया हुआ है, जिस कोण के आप त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल रहे हैं, उस कोण के सामने जो भुजा होगी वो हो जाएगी लंब। अब यहाँ पर हम त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल रहे हैं ए के, कोण ए के, तो यहाँ पर ए के सामने जो भुजा है, सम्मुख भुजा बी सी, ये यहाँ पर हो जाएगी लंब, और फिर जो तीसरी भुजा बच गई वो हो जाएगी आधार। इस तरह से हमें त्रिभुज के कर्ण, लंब और आधार को मालूम करना है। तो अब साइन ए निकालेंगे हम पहले, साइन ए। तो ये त्रिकोणमितीय अनुपात क्या होगा? साइन ए हमारे पास होता है लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। अब इस त्रिभुज में लंब है बी सी, तो हम लिखेंगे बी सी बटे कर्ण, कर्ण है इसमें ए सी। तो ये हमारा हो जाएगा पहला अनुपात साइन ए। फिर है कोसाइन ए या कोस ए। कोस ए होता है आधार बटे कर्ण, आधार है यहाँ पर ए बी और कर्ण है यहाँ पर ए सी, तो ए बी बटा ए सी। फिर है टेंजेंट ए या टेन ए, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं टेन। तो टेन ए किसके बराबर होता है? टेंजेंट ए या टेन ए बराबर होता है लंब बटे आधार। तो लंब है यहाँ पर बी सी और आधार है यहाँ पर ए बी, तो ये हमारा टेंजेंट हो जाएगा। फिर नंबर आता है कोसिकेंट का। अब कोसेक ए होता है वो साइन का उल्टा होता है। साइन हमारा था लंब बटे कर्ण, तो कोसिकेंट हो जाएगा कर्ण बटे लंब। कर्ण हमारा है ए सी बटे लंब है बी सी। ये देखिए साइन का उल्टा बी, ये था बी सी बटा ए सी, तो ये हो जाएगा ए सी बटा बी सी, इसका बिल्कुल उल्टा। अब अगला हमारे पास सिकेंट ए, सिकेंट या सेक ए होता है कोस का या कोसाइन का उल्टा। कोसाइन हमारे पास क्या था? आधार बटे कर्ण, तो ये हो जाएगा कर्ण बटे आधार। कर्ण हमारा है यहाँ पर ए सी और आधार है ए बी, तो देखिए इसका बिल्कुल उल्टा है, ए सी बटा ए बी। फिर है कोटेंजेंट। कोटेंजेंट होता है वो या कोट होता है वो टेंजेंट का उल्टा होता है। टेंजेंट हमारे पास था लंब बटे आधार, तो ये हो जाएगा आधार बटे लंब। आधार है ए बी और लंब है हमारा बी सी, तो ए बी बटा बी सी। देखिए बिल्कुल टेंजेंट का उल्टा है, ये था बी सी बटा ए बी, ये हो जाएगा ए बी बटा बी सी।
अब आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि साइन, कोस, टेंजेंट इन सब के हम मान कैसे याद रखें, ये किसके बराबर होते हैं, लंब बटे आधार होते हैं या कर्ण बटे आधार या लंब बटे कर्ण, ये कैसे याद रखें। इसकी एक बहुत आसान सी ट्रिक है जिसको आप याद कर लेंगे तो कभी भी इनके अंदर कंफ्यूज नहीं होंगे, ये सारे आपकी उंगलियों पर याद हो जाएंगे। तो इसकी ट्रिक है एल ए एल बटे के के ए, इसको आपने याद रखना है बस। ये अगर आपको याद हो गया तो फिर ये सारे अनुपात आसानी से निकाल लोगे, उनको कभी भी भूलोगे नहीं। तो ये हमारे पास ट्रिक है एल ए लाल बटे के के कक्का, इसको याद करना पड़ेगा बस। यहाँ पर एल का मतलब है लंब, ए का मतलब है आधार और के का मतलब है कर्ण। इस ट्रिक को याद कर लेना, उसके बाद कभी भी आप इन के अंदर कंफ्यूज नहीं होंगे। तो दोस्तों सबसे पहले होता है एल बटे के, ये है साइन के लिए, एल बटे के ये आएगा साइन के लिए। दूसरा है ए बटे के, ये है कोस के लिए। तीसरा है एल बटे ए, ये है टेंजेंट के लिए। अब बारी बारी से हम चेक करते हैं। देखो लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण साइन, तो हमारा साइन था लंब बटे कर्ण, यानी कि बी सी बटे ए सी, बी सी बटे ए सी। फिर हमने निकाला था कोस, कोस के लिए है दूसरा ए बटे के, आधार बटे कर्ण, आधार यानी ए बी बटे कर्ण ए सी, ए बी बटे ए सी। तो देखिए कोस हमारा है ए बी बटे ए सी। इसी प्रकार तीसरा है टेंजेंट, लंब बटे आधार, लंब है बी सी, आधार है ए बी, यानी बी सी बटे ए बी, बी सी बटे ए बी, ये टेंजेंट हो जाएगा। अब इनका उल्टा कर दोगे तो ये बाकी तीन मान आ जाएंगे। अब लंब बटे कर्ण का उल्टा करेंगे हम, कर्ण बटे लंब, तो वो हो जाएगा कोसिकेंट, कर्ण बटे लंब, ए सी बटे बी सी, ए सी बटे बी सी। आधार बटे कर्ण का उल्टा कर देंगे, कर्ण बटे आधार, तो हमारे पास आ जाएगा कोसाइन का उल्टा सीकेंट। फिर लंब बटे आधार यानी टेंजेंट का उल्टा कर देंगे हम, आधार बटे लंब, तो हमारे पास आ जाएगा कोटेंजेंट। तो इस ट्रिक से हम इनको याद कर सकते हैं कि लाल बटे कक्का यानी एल ए एल बटे के के, लंब बटे कर्ण साइन के लिए, आधार बटे कर्ण कोस के लिए और लंब बटे आधार टेंजेंट के लिए। अब हम जो त्रिकोणमितीय अनुपात है वो निकालेंगे कोण सी के लिए। कोण सी के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात क्या होगा इस कोण के लिए, बारी बारी से सभी को निकालेंगे।
ट्रिक हमारे पास वही रहेगी, एल ए एल बटे के के ए, ये इसको ही हम यूज करेंगे इसके अंदर और इससे ही हमें सारे अनुपात निकालेंगे। तो सबसे पहले साइन सी, अब ध्यान देना है कि यहाँ पर हमारे पास जो अनुपात हैं वो कोण सी के लिए निकाल रहे हैं हम, तो यहाँ पर हमारा जो लंब और जो आधार था वो बदल जाएंगे। अब यहाँ पर कोण सी है तो जो सी के सामने जो होगा, अब सी का हमारा ये है, इसके सामने जो भुजा है ये ए बी, ये हो जाएगी लंब, और नब्बे के सामने जो या सबसे बड़ी भुजा जो है वो हो जाएगी हमारी कर्ण, और जो तीसरी भुजा बच जाएगी वो कहलाएगी आधार। तो हमें ध्यान सिर्फ ये रखना है कि जिस कोण का हम त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल रहे हैं उस कोण के सामने की भुजा को हम क्या मानेंगे, लंब। तो यहाँ पर साइन सी हमारा हो जाएगा, साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो यहाँ पर लंब है ए बी, कर्ण है ए सी, तो यह अनुपात हो जाएगा ए बी बटे ए सी। फिर है कोस सी, कोस होता है आधार बटे कर्ण, आधार यहाँ पर है बी सी, कर्ण है ए सी, तो बी सी बटे A C. Tangent C, tangent होता है लंब बटे आधार, लंब यहाँ पर है ए बी, आधार है बी सी, तो ए बी बटा बी सी। फिर है कोशिकेंट, कोशिकेंट उल्टा होता साइन का, कोशिकेंट होता एक बटा साइन, कोशिकेंट सी हो जाएगा एक बटा साइन सी, साइन सी का उल्टा, ये हो जाएगा यहाँ से ए सी बटा ए बी, या हम कह सकते हैं कर्ण बटे लंब। सिकेंट होता है कोस का उल्टा, वो हो जाएगा ए सी बटे बी सी, या फिर कर्ण बटे आधार। कोट सी उल्टा हो जाएगा टेंजेंट सी का, यानी कि बी सी बटे ए बी, या ये कहें हम आधार बटे लंब, आधार बटे लंब, बी सी बटे ए बी। तो ये इस प्रकार से हम सारे के सारे अनुपात किसी भी कोण के निकाल सकते हैं।